नमस्कार, मैं हूं अभिषेक मिश्रा और आप देख रहे हैं CHUNAV AAJ TAK। उत्तर प्रदेश में लोकसभा चुनाव की सुगबुगाहट के साथ ही अब अलग-अलग पार्टियों के एक के बाद एक बयान और समीकरणों में बदलाव नजर आ रहे हैं। समाजवादी पार्टी और कांग्रेस SEAT SHARING को लेकर पहले ही कमोवेश एक कश्मकश में दिखाई देती है, लेकिन इस बीच में उत्तर प्रदेश के बजट सत्र के पहले दिन समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने एक बयान देकर के हलचल मचा दी। उन्होंने मीडिया से बातचीत में इस बात को कहा कि BJP अपने सभी सांसदों का टिकट बदलने जा रही है। ये ब्रेकिंग न्यूज वो दे रहे हैं। और एक बात उन्होंने और कही कि सिर्फ एक व्यक्ति को छोड़ के जिसकी भी सीट बदली जा रही है। ये बात सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बजट सत्र के पहले दिन कही और इस खबर को लेकर के BJP की खेमे से भी आ, इसका जवाब आया। डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने पलटवार करते हुए कहा कि समाजवादी पार्टी ऐसी ही बातें करती है जिस पर कोई ध्यान नहीं दिया जाना चाहिए। यानी कि अब सीटों को लेकर के जहां कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच चली आ रही तनातनी को लेकर के खबरें बन रही थी, उस बीच में अखिलेश यादव ने इस बात को कह के इस बारे में इंगित किया कि BJP में बड़े तौर पर टिकट कट रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा सांसदों के टिकट कट रहे हैं और पीडीए का जो आ, नारा लेकर के INDIA ALLIANCE के साथ समाजवादी पार्टी इन चुनाव में आ रही है, यही कारण है कि BJP एक बड़ा बदलाव अपने टिकटों में करेगी। एक सीट का इशारा करते हुए उन्होंने प्रधानमंत्री की सीट की ओर इशारा किया। हालांकि कोई ठोस नाम उन्होंने नहीं लिया, लेकिन एक बात जरूर उन्होंने कही कि BJP अपने टिकटों को लेकर के बड़ा फेरबदल करेगी और ये असर कहीं ना कहीं पीडीए और इंडिया के अलायंस का है। दरअसल यूपी में लगातार SEAT SHARING का जो मामला है वो गड़बड़ हो रहा था। कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच में अभी तक सहमति नहीं बन पाई है। अखिलेश यादव ने 11 सीटें शुरुआती तौर पर दी हैं, 7 सीटें आरएलडी को दी हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी 20 से 22 सीटें लेने के लिए इच्छुक है। हालांकि लगातार बैठकों का दौर भी चला और उत्तर प्रदेश की इकाई ने इस बात को कहा कि कोऑर्डिनेटर्स जो है वो अपना काम कर रहे हैं और उम्मीद है कि एक ऐसा नंबर सामने आएगा जिस पर दोनों पक्ष सहमत होंगे। हालांकि आधिकारिक तौर पर अभी तक सीट को लेकर कोई ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन माना जा रहा है कि महज 13 से 14 सीट तक ही कांग्रेस को समाजवादी पार्टी दे सकती है और 60 से कम सीटों पर वो लड़ने को तैयार फिलहाल नजर नहीं आ रही। ऐसे में अखिलेश यादव का ये बयान इस तौर पर देखा जा रहा है कि कैसे BJP में भी एक बड़ा बदलाव हो रहा है और BJP भी बड़े तौर पर टिकटों को काटेगी, अपने सांसदों को बदलेगी और यही बात आज अखिलेश यादव ने मीडिया से बातचीत के दौरान कही। यूपी के विधानसभा के बजट सत्र में आज राज्यपाल का अभिभाषण भी हुआ और उस अभिभाषण में राज्यपाल ने तमाम आ, सरकार की उपलब्धियों को गिनाया और इसके साथ ही अयोध्या में भव्य राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के बाद लाखों लोगों के दर्शन करने की बात को कहा और ये भी कहा कि बहुत जल्द उत्तर प्रदेश सरकार के तमाम नुमाइंदे और विधायक भी वहां दर्शन के लिए जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ लगातार SEAT SHARING के मामले पर अपने आप को सेव करते नजर आ रहे AKHILESH YADAV ने एक, एक आज बड़े बयान के जरिए कहीं ना कहीं सियासत को गर्म किया है। BJP पर इस पीडीए और इंडिया के अलायंस के डर में अपने सांसदों की टिकट बदलने की बड़ी बात कह दी और एक सीट को छोड़कर जहां पर सीट बदली जा रही है बाकी सभी सांसदों के टिकट बदलने की बात AKHILESH YADAV ने कही है। ये साफ होता नजर आता है कि चुनाव के ऐलान में भले ही समय है, लेकिन टिकटों को लेकर के जो राजनीति इस वक्त चल रही है और खास तौर पर INDIA ALLIANCE में टिकटों की सहमति नहीं हो पा रही, उसके डिफेंस के तौर पर और उसकी काट के तौर पर अखिलेश यादव का ये आते आते ही सत्र के पहले दिन ये बड़ा बयान सीधे तौर पर समझा जा रहा है कि कैसे अखिलेश यादव अब इस पूरे मुद्दे से ध्यान हटाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि BJP का आला कमान चुनाव की तैयारियों में पहले से लगा हुआ है। इस बात को लेकर के आज तक से बातचीत में केशव प्रसाद मौर्य ने भी कहा कि BJP अपनी तैयारी पहले से करती आ रही है और एक चेहरे के दम पर नहीं बल्कि जनता जो है वो चुनाव लड़वाती है। जनता इंतजार करती है कि कैसे ये चुनाव होगा और सांसदों को संसद में पहुंचाया जाएगा और हमारा एक ही चेहरा प्रधानमंत्री मोदी का इस चुनाव के लिए काफी है। साफ है कि समाजवादी पार्टी के मुखिया के इस बयान को लेकर के भी राजनीति तेज हो रही है और BJP लगातार अपनी तैयारी में जुटी है। उत्तर प्रदेश के प्रभारी की भी नियुक्ति हो गई है, लेकिन इस सब के बीच में INDIA ALLIANCE की SEAT SHARING का जो तालमेल नहीं बैठ पा रहा, उसको बचाने के लिए अखिलेश यादव का ये बयान सीधे तौर पर BJP को सवाल करता नजर आ रहा है, जहां पर BJP के सभी सांसदों के ज्यादातर टिकट कटने की बात अखिलेश यादव ने कही है और इस बात को वो जाहिर कर रहे हैं कि पीडीए और INDIA ALLIANCE का ही असर है जो BJP इस फैसले को ले रही है। अब इस बयान में कितनी सच्चाई है और इसका आ, किस तरीके से असर चुनाव में टिकटों के बंटवारों में दिखेगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन ये जरूर है कि अपने गठबंधन को साधने की कवायद में अखिलेश यादव का ये बयान सियासत को भी गर्म कर रहा है और BJP कहीं ना कहीं इसको आप हल्के में लेते हुए सीधे तौर पर बेबुनियाद बताती है। लेकिन लोकसभा की चुनाव की इस राजनीति के बीच, सीटों के संशय के बीच में अखिलेश यादव का ये बयान सुर्खियां बटोरता नजर आता है। लखनऊ से अभिषेक मिश्रा, CHUNAV AAJ Tak.